Hello everyone, a very special good evening to all of you and welcome to our YouTube channel Study with Ritesh and for PDF join our Telegram channel Study with Ritesh. And अगर आप लोग इस चैनल पर न्यू हो तो आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ओके। फिर आपको यहाँ पर सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। तो कैसे हो आप सभी? I hope कि बहुत अच्छे होंगे एंड पढ़ाई भी आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही होगी। तो आप लोग इतने दिनों से बोल रहे थे ना कि बायो कब होगा, बायो कब होगा, तो लीजिए आप लोग के लिए आ गया बायो का आज पहला क्लास, ठीक है। खुश हो ना सभी? ऐसे ही खुश रहिए, ठीक है, एकदम मस्त से बायो का क्लास कीजिए। ये जो चैप्टर आपका होगा आज, यानी कि बीस क्वेश्चन लेके आए हैं हम आपके लिए, तो ये आपका होगा Plant kingdom से, ठीक है। तो किससे होगा? Plant kingdom से होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका जो है एग्जाम पैटर्न पे होगा, एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका इसी टाइप का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम आप लोग क्वेश्चन के आगे। आप लोग को भी एक एक करके सारे क्वेश्चन करना है, ठीक है, ठीक है। तो लीजिए आगे स्क्रीन पर आप लोगों का क्वेश्चन। तो आप लोग देखिए कि क्वेश्चन क्या है, क्या आ रहा है, ठीक है। यानी कि क्वेश्चन आपका Plant kingdom से, यानी कि वनस्पति जगत से है, ठीक है। किससे है? वनस्पति जगत से है, हिंदी वालों के लिए वनस्पति जगत से। और कुछ कुछ बायो में ऐसे शब्द होते हैं जो आपका इंग्लिश का ज्यों का त्यों हिंदी में पूछा जाता है, ठीक है। तो एग्जाम में भी आपको पता है क्या करेगा, डायरेक्ट पूछा जाएगा, यानी कि Plant kingdom यानी क्लासिफिकेशन कौन दिया, यानी कि Plant kingdom का वर्गीकरण कौन किया है, या फिर वनस्पति जगत का वर्गीकरण, ठीक है। तो इस तरह आपको पूछेगा। फिर जैसे होता है कुछ वर्ड होता है, टेरिडोफाइटा हो गया, टेरिडोफाइटा हो गया, ब्रायोफाइटा हो गया, ये सब आपका जो वर्ड होगा ना ब्रायोफाइटा, तो ये सब आपका क्या हो जाएगा, ये सब आपका ज्यों का त्यों इंग्लिश का हिंदी में उसी तरह लिखाया जाता है, ठीक है। जैसे आप लोग हिंदी में लिखेंगे तो उसी तरह आपका यहाँ से, यहाँ से आप, ठीक है, तो ब्रायोफाइटा यहाँ से डायरेक्ट आपका ऐसे करके हिंदी में होगा, ठीक है। तो एग्जाम में भी आपका क्वेश्चन में इसी तरह रहता है। आप जब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आपको करवाऊंगी तो मैं आपको दिखाऊंगी कि सेम टू सेम उसी तरह क्वेश्चन रहता है, ठीक है। तो जो क्या त्यों इंग्लिश का हिंदी में रहता है। तो आप लोग थोड़ा, आप लोग को इंग्लिश भी देखना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम में अगर आपको मान लीजिए नहीं दिया उस जगह पे ब्रायोफाइटा का हिंदी, तो आप क्या कीजिएगा, ब्रायोफाइटा आपको पता रहना चाहिए ना कि क्या होता है, क्या होता है ये सब चीज़, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम लोग पहले पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है who gave the two kingdom classification of plant kingdom, यानी कि Plant kingdom यानी कि वनस्पति जगत का, वनस्पति जगत को दो भागों में कौन यानी कि विभाजित किया था, ठीक है। यहाँ पे छूट गया है थोड़ा सा, यानी कि किसने वनस्पति जगत को दो भागों में विभाजित किया था, ठीक है। तो किसमें, दो भागों में, ठीक है, दो भागों में किसने विभाजित किया था, ठीक है। तो टू किंगडम क्लासिफिकेशन कौन दिया था वनस्पति जगत का, ये आप लोगों को बताना। तो पहला है क्लियर, दूसरा है वाइटेकर और तीसरा है अरिस्टोटल। तो बताइए कि तीन तीनों में से कौन दिया था two two kingdom classification plant kingdom का, ठीक है। Plant kingdom का टू किंगडम क्लासिफिकेशन कौन दिया था?
बताइए फटाफट से कौन दिया था, क्या हो जाएगा? तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा एक क्लियर, ठीक है, एक क्लियर ये दिया था टू किंगडम क्लासिफिकेशन, ठीक है। और आप लोग ये बताइए कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन कौन दिया था, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन कौन दिया था? तो वो दिया था आपका वाटिकर जी ने, ठीक है, डब्ल्यू एच वाटिकर ने ये दिया था आपका फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ से। तो आपका अगला क्वेश्चन आपका है, अगला क्वेश्चन आपका which is two kingdom classification of plant kingdom. तो आपको हम जब आपको बताया कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन कौन दिया, एक्लियट दिया, दिया ना, क्लियर दिया टू किंगडम क्लासिफिकेशन। आपको ये बताना है कि इस टू किंगडम क्लासिफिकेशन ने प्लांट को कितने भागों में डिवाइड किया, यानी कि वो जो प्लांट को दो भाग में डिवाइड किया होगा, प्लांट को दो भाग में जो डिवाइड किया होगा तो वो कौन कौन सा होगा, यानी कि, कि कौन कौन से पार्ट में डिवाइड किया होगा, ये आपको बताना है। तो क्वेश्चन में है आपका, क्वेश्चन में है आपका क्रिप्टोगैमस है, फेनेरोगैमस है, फिर दूसरे में है मोनोकोट डाइकोट, तीसरे में जिम्नोस्पर्म एंजियोस्पर्म और चौथे में है आपका ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। तो आपको बताना है कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन कौन सा है, यानी कि प्लांट को जो दो, दो भाग, भाग में डिवाइड किया गया था तो वो क्या हो जाएगा आपका, प्लांट को दो भाग में जो डिवाइड किया था वो आपका है, ठीक है, क्या है तो क्रिप्टोगैमस, ठीक है, तो क्या है क्रिप्टोगैमस, ठीक है, क्रिप्टोगैम्स है। और दूसरा आपका फेनेरोगैम्स, ठीक है, फेनेरोगैम्स, ये सब आपको लिखा हुआ है वहाँ पे, ठीक है, तो आप लोग अच्छे से देख लीजिए। और क्या है कि क्रिप्टोगैम्स में ना आपका क्रिप्टोगैम्स जो प्लांट होगा वो सीडलेस होगा। सीडलेस यानी कि आप बोल सकते हैं कि उसमें जो होगा बीज नहीं होगा, ठीक है, वो जो प्लांट होगा उसमें बीज नहीं बनता होगा, ठीक है। और जो आपका फेनेरोगैम्स होगा ये आपका सीड बियरिंग होगा, ठीक है, यानी कि ये जो है ये सीड देता होगा आपका, ये जो फेनेरोगैम्स होगा ये आपका सीड देता होगा, ठीक है, सीड देगा ये प्लांट आपको, ठीक है, सीड भी देगा, फ्लावर वगैरह भी देगा, ठीक है। तो ये, ये आपका दो किंगडम क्लासिफिकेशन हो गया प्लांट का। तो अब हम लोग देखते हैं, हम लोग देखेंगे अब कि some important point of cryptogams. तो ये जो क्रिप्टोगैम्स है ना, क्रिप्टोगैम्स भी आपका तीन पार्ट में डिवाइड हुआ, ठीक है। प्लांट, प्लांट हुआ, प्लांट आपका हुआ दो पार्ट में, ठीक है, दो पार्ट में, एक आपका क्रिप्टोगेमस, ठीक है, तो क्रिप्टो में, और दूसरा आपका हो गया फेनेरो में, ठीक है। और ये क्रिप्टोगेम्स जो है ये आपका हुआ तीन पार्ट में डिवाइड, ठीक है, कितने में, तीन पार्ट में आपका हुआ। तो कौन कौन सा, थैलोफाइटा, ये सब आप नोट कर लीजिए, ठीक है, थैलोफाइटा ये सब पूछ सकता है आपके एग्जाम में कि टू किंगडम क्लासिफिकेशन क्या था, उसमें कौन कौन से पार्ट में डिवाइड हुआ था, यानी कि अगर पूछ लिया क्रिप्टोगैम्स का तीनों तो ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो और दूसरा आपका क्या है, ब्रायो, ब्रायोफाइटा है, ठीक है, ब्रायोफाइटा है। दूसरा आपका है टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ठीक है, टेरिडोफाइटा, ओके। इसको हम हिंदी में लिख देते हैं, नहीं तो आप लोग बोलिएगा क्या मैम सिर्फ इंग्लिश में बता रही है, हिंदी तो बता ही नहीं रही है, ठीक है। तो ब्रायोफाइटा कैसे लिखेंगे आप लोग? ब्रायोफाइटा का जो हिंदी होता है ना, ब्रायोफाइटा ही होता है, ठीक है, ब्रायोफाइटा ही होता है, इसका कोई हिंदी नहीं है। इसको अगर आप लोग को नहीं है तो आप लोग देख लीजिएगा बुक में भी जाके, सेम आपको यही मिलेगा, ठीक है। और थैलोफाइटा का भी वही होता है, थैलोफाइटा का भी वही होता है। और आपका क्या है दूसरा, टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, ठीक है। इसका हिंदी भी वही सेम टू सेम इंग्लिश का लिखाता है, ठीक है। ये आपका तीनों हो गया, ये तीनों क्या हो गया आपका क्रिप्टोगैम्स का, ठीक है। क्रिप्टोगैम्स जो हुआ तीन पार्ट में डिवाइड हुआ, ठीक है। तो अब उसी तरह हम लोग देखेंगे एक एक करके। तो क्रिप्टोगैम्स क्या है आपका, उसका कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हम लोग देख लेते हैं, यानी कि महत्वपूर्ण बिंदु क्रिप्टोगैम्स के बारे में, ठीक है। तो ये never bear seed and flower. Cryptogam जो आपका प्लांट है ना, ये कभी भी सीड नहीं देगा आपको, ठीक है। हम बताए ना अभी शुरू में बताया कि ये सीडलेस प्लांट होता है, यानी कि बीज जो है वो नहीं देगा, ठीक है, बीज नहीं देगा, ठीक है। और आपका ये फ्लावर भी नहीं देगा, ठीक है, फ्लावर भी नहीं दे, बीज नहीं देगा, फ्लावर नहीं देगा तो ऑब्वियसली बीज नहीं बनेगा आपका, ठीक है, ठीक है। और ये प्लांट जो होता है ना प्रिमिटिव टाइप होता है। प्रिमिटिव का मतलब आप बोल सकते हैं ना कि आदिम पौधा, ठीक है, प्रिमिटिव टाइप होता है, मोस्ट प्रिमिटिव प्लांट आदिम टाइप का, यानी कि इसमें कुछ भी नहीं होता है, सिंपल एक पौधा है, इसमें पता ही नहीं चलता कि कौन सा स्टीम है, कौन सा लीव है, आ, कौन सा जड़ है, ठीक है। और ये इसमें क्या होता है ना कि प्रिमिटिव लाइफ वेरी इजी, यानी कि वेरी लाइफ जो करता है, यानी कि ये जो जीता है अपना तरीका, यानी कि सिंपल वे में सिर्फ उसको भोजन मिल जाना चाहिए। ये नहीं पता रहता है ना कि भोजन कौन बनाया, कहाँ से गया, यानी कि जाइलम से गया कि फ्लोएम से गया, ये सब पता नहीं होता है इसमें, ठीक है। इसलिए इसको प्रिमिटिव टाइप प्लांट हम लोग बोलते हैं, ओके। इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिमिटिव टाइप प्लांट, ओके, आदिम पौधा बोल सकते हैं। हम यहाँ पे हिंदी लिख दिए हैं, ओके, दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब वही क्रिप्टोगैम्स का ही दूसरा पार्ट आप हमारा क्या हो जाएगा, थैलोफाइटा हो जाएगा, ठीक है। क्रिप्टोगैम्स ही ना हम बताए ना अभी कि क्या किसमें डिवाइड हुआ है, तीन में, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा और टेरिडोफाइटा, ठीक है। तो वही अब हम लोग देखेंगे थैलोफाइटा के बारे में, ठीक है। तो थैलोफाइटा पौधे की कुछ विशेषता देख लेते हैं कि पूछ लिया अगर एग्जाम में कि भाई थैलोफाइटा पौधा का कुछ आपको पता तो होना चाहिए ना कि क्या होता है थैलोफाइटा, ये जो पौधा है उसका कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पता होना चाहिए। तो क्या है, these are the smallest simplest and primitive plant. अब मान लीजिए कि क्रिप्टोगैम्स का ये क्रिप्टोगैम्स का पार्ट है तो ये भी उसी टाइप का होगा ना, यानी कि सिंपल और प्रिमिटिव टाइप का, प्रिमिटिव टाइप का यानी कि आदिम पौधा, ठीक है।
आदिम पौधा। और क्या बोला ना कि ये थैलस प्लांट होता है, थैलस प्लांट बोल सकते हैं, ठीक है, थैलस प्लांट होता है। तो इसमें क्या होता है ना कि undifferentiated root, stem and leaf. ये जो थैलोफाइटा प्लांट है इसमें आपको पता नहीं चलेगा कि ये जड़ है कि ये स्टीम है यानी कि तना है या फिर ये क्या है आपका पत्ती है, पता नहीं चलता है इसमें, ठीक है। इन तीनों का पता नहीं चलता, बस अजीब जैसा ऐसे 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 करके पौधा रहता है, ऐसे ऐसे करके, तो उसमें पता नहीं चलता है कि इसमें क्या क्या है, ठीक है। और लैक ऑफ वैस्कुलर टिश्यू, तो आपका क्या होगा कि लैक ऑफ वैस्कुलर टिश्यू, इसमें जो वैस्कुलर टिश्यू नहीं होता है, ठीक है, तो संवहनी ऊतक, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, संवहनी ऊतक की कमी होती है इसमें। इसमें पता नहीं चलता है कि जाइलम है कि फ्लोएम है, जाइलम फ्लोएम जो ना प्रेजेंट नहीं होता है। जाइलम फ्लोएम पढ़े होंगे ना कि एक से खाना जाता है, एक से मतलब पानी वगैरह मिनरल वगैरह जो मतलब ऐसे करके, तो वो हमारा क्या हो गया, वो उसमें थैलोफाइटा वाले प्लांट में प्रेजेंट नहीं होता है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे, अब क्या देखेंगे आगे हमारा क्या है, which group include algae and lichen. आपको ये बताना है, एक आपके लिए क्वेश्चन है कि which group include algae and lichen, ठीक है। तो आप बताइए कि कौन सा ग्रुप एल्गी और लाइकन को इंक्लूड करता है, ठीक है, बताइए फटाफट से कौन सा हो जाएगा, कौन सा ग्रुप आपका एल्गी और लाइकन को इंक्लूड करता है, बताइए। तो क्या हो जाएगा आपका, तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी किया है उसका सही है। तो क्या हो जाएगा, थैलोफाइटा, ठीक है, थैलोफाइटा ही फंगी और एल्गी यानी कि लाइकन सबको इंक्लूड करके रखता है। दूसरा आपका है question, from which algae iodine is found, यानी कि एल्गी जो हो गया उसका एक कौन सा एल्गी ऐसा है जो हमको आयोडीन देता है, यानी कि वो जो सॉल्ट हम लोग करते हैं ना आयोडीन, तो वो कौन सा एल्गी हमको देता है, ठीक है। यहाँ पे हम हिंदी लिखना भूल गए तो इसका आप लोग कर लीजिएगा, from which algae iodine is found, किस एल्गी से हमें, किस एल्गी से, एल्गी से हमें आयोडीन प्राप्त होता है, यानी कि सॉल्ट, ठीक है, तो आयोडीन प्राप्त होता है, ठीक है। तो ये आप लोग कर लीजिएगा, ओके। तो क्या हो जाएगा आपका, कौन सा एल्गी हो जाएगा इसका, कौन सा एल्गी हो जाएगा, तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर बी किया है तो उसका सही है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, लेमिनेरिया, ठीक है, लेमिनेरिया से हम लोग को क्या होता है, आयोडीन का मतलब आयोडीन प्राप्त होता है, ठीक है, लेमिनेरिया से हमें आयोडीन प्राप्त होता है, ओके। अगला क्वेश्चन है, which algae is used as component of sewage oxidation tank, यानी कि कौन से एल्गी को हम लोग ऑक्सीडेशन यानी कि सीवेज जो होता है ना, सीवेज, सीवेज के ऑक्सीडेशन टैंक में यूज़ करते हैं, ठीक है। तो कौन सा एल्गी ऐसा है जिसको ऑक्सीकरण यानी कि सीवेज के ऑक्सीकरण में यूज़ करते हैं, प्रयोग लाए, प्रयोग में लाया जाता है, बताइए कौन सा हो जाएगा एल्गी।
कौन सा एल्गी हो जाएगा बताइए सभी कोई इन तीनों में से। लाइकेन है, क्लोरेला है, स्पायरोवेरा है, कौन सा एल्गी हो जाएगा? तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर बी किया है देन उसका सही है। तो क्या हो जाएगा? क्लोरेला। क्लोरेला एल्गी जो है ये आपका किस में यूज होता है? सीवेज ऑक्सीडेशन टैंक में, ठीक है, सीवेज के ऑक्सीडेशन टैंक में यूज़ करता है, ठीक है। एक, एक इसको किस तरह यूज़ किया जाता है ना कि मतलब सीवेज ऑक्सीडेशन टैंक में यूज़ करते हैं, यानी कि उसको सफाई करने के लिए। और कुछ कुछ एल्गी जो होता है ना वो हमारा फ्रेंडली भी होता है, ठीक है, कुछ कुछ एल्गी जो होता है हमारा फ्रेंड के तरह भी होता है, तो उस तरह हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब आप लोग के लिए क्वेश्चन है कि ऐसा कौन सा वायरस है, यानी कि आपसे मतलब हम एल्गी पर है बट फिर भी आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि ऐसा कौन सा वायरस है, ऐसा कौन सा वायरस है जो, जो कि ना हम लोग के लिए मतलब बेनिफिशियल है, ठीक है, बेनिफिशियल होता है और प्लस गंगा रिवर में पाया जाता है। बताइए कौन सा एक रिवर यानी कि वायरस है जो कि गंगा रिवर में पाया जाता है। कभी हम लोग देखें ना गंगा रिवर का पानी कभी ख़राब होता है? कभी घर में आप लोग गंगा जल रखते होंगे, सालों साल रखते हैं डब्बे में बंद करके, तो वो ख़राब नहीं होता। क्यों ख़राब नहीं होता पता है? उसमें एक वायरस पाया जाता है, ठीक है, वायरस पाया जाता है, वो कौन सा है? टी टू वायरस है, ठीक है, टी टू वायरस का नाम ही है टी टू वायरस, ठीक है। तो ये क्या होता है ना कि ये गंगा रिवर में पाया जाता है, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, बेनिफिशियल है हमारे लिए, ये रिवर को साफ रखता है, ठीक है, ये वायरस जो है ये रिवर को क्या करता है, साफ रखता है, ठीक है। तो ये आप लोग एग्जाम्पल में कर लीजिए, ठीक है, ये आप लोग एग्जाम्पल में कर लीजिए। टी टू वायरस जो है ये आप हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है और ये गंगा रिवर में पाया जाता है और गंगा रिवर का कभी पानी ख़राब नहीं होता, देखते हैं हमेशा साफ साफ पानी रहता है गंगा रिवर का, कभी डब्बे में भी बंद करके रखते हैं तो वैसा ही एकदम चक चक करते रहता पानी, चापाकल के तरह, ठीक है। तो ये हमारा वायरस हो गया, हेल्पफुल हो गया हमारे लिए, ठीक है। चलिए तो देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या हमारा, एंटीबायोटिक क्लोरेलिन, ठीक है, antibiotic chlorellin is obtained from which algae. तो आपको बताना है कि एंटीबायोटिक क्लोरीन जो है वो किस एल्गी से प्राप्त किया जाता है। हम लोग पर एंटीबायोटिक लेते हैं ना, तो यहाँ पे आपको एंटीबायोटिक क्लोरीन क्लोरेलिन बताना है, ठीक है। क्या बताना है? एंटीबायोटिक क्लोरेलिन, ठीक है, क्या है? क्लोरेलिन। ये किस बैक्टीरिया से नहीं, किस एल्गी से प्राप्त होता है, किस एल्गी से प्राप्त होता है ये एंटीबायोटिक क्लोरीन, ये आपको बताना है। कौन से इससे प्राप्त होता है बताइए आप लोग, कौन से एल्गी से प्राप्त होता है एंटीबायोटिक क्लोरेलिन?
बताइए सभी कोई फटाफट। तो क्या हो जाएगा? तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए किया है तो उसका सही है। तो क्यों होगा क्लोर, आप देख रहे हैं ना क्लोरेलिन, क्लोरेलिन है, ऑफकोर्स ये क्या हुआ होगा, क्लोरेलिन किससे बना होगा, क्लोरेला से बना होगा, क्लोरेला से बना होगा, ठीक है। तो एंटीबायोटिक क्लोरेलिन जो है वो किससे प्राप्त होता है आपका, क्लोरेला से। आपके एग्जाम में इसी टाइप के एग्जाम्पल वाले क्वेश्चन ही पूछे जाते हैं कि कौन सा बैक्टीरिया यानी कि फंगी है, इससे क्या प्राप्त होता है, या फिर कौन सा पौधा सीडलेस प्लांट है, कौन सीड बियर करता है, कौन सा पौधा यानी कि एंजियोस्पर्म है, जिम्नोस्पर्म है, इस टाइप से आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो इस तरह आप लोग को देखना है सारा, ठीक है। आपको अभी एक और बताए थे ना क्लोरेला का यूज़, तो किसमें हुआ था, सीवेज टैंक में। किसमें यूज करते थे हम लोग क्लोरेला का, सीवेज टैंक में, ठीक है, सीवेज ऑक्सीडेशन टैंक में, सीवेज ऑक्सीडेशन टैंक में, ठीक है। तो ये आपका हो गया, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन हमारा which one shows symbiotic relationship between algae and fungi, ठीक है। तो आपको बताना है कि कौन जो है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बताता है एल्गी और फंगी में, यानी कि कौन एक सहजीवी रिश्ता, सहजीवी रिश्ता एल्गी का बताता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, कौन एक सहजीवी रिश्ता दर्शाता है एल्गी और फंगी के बीच में, कौन दर्शाता है बताइए, ये तो सबको पता होना चाहिए, सबको पता होना चाहिए। इलेवन ट्वेल्थ सब पढ़ा होगा ना, कहीं बुक से बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं, आपका सारा बुक से क्वेश्चन है, ठीक है। इसके बाद हम आपको प्रीवियस ईयर करवाएंगे, पहले हम चैप्टर का क्वेश्चन कराएंगे, उसके बाद हम आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन कराएंगे, ताकि आपको दिक्कत ना हो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाने में, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत नहीं हो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन लगाने में। अगला क्या, ठीक है, तो क्या हो जाएगा हमारा, तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए किया देन ठीक है। तो क्या हो जाएगा, लाइकन। लाइकन जो हमारा है ना वो सिम्बायोटिक रिलेशनशिप यानी कि सहजीवी रिश्ता, ठीक है, सहजीवी रिश्ता निभाता है एल्गी और फंगी के बीच में, ठीक है। कौन निभाता है, तो लाइकन निभाता है, ठीक है। सब आपको वन लाइनर, ये सब आपका पता है एकदम लंबा चौड़ा कहानी की तरह था, हम आपके लिए वन लाइनर क्वेश्चन बना के लाए, एक लाइन में आप क्या क्या एकदम अच्छे से कर लीजिएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं हो समझने में, दिक्कत नहीं हो लिखने में, दिक्कत नहीं हो क्वेश्चन बनाने में। तो क्या है, who is the indicator of water pollution, आपको ये बताना है कि कौन एक इंडिकेटर है वाटर पॉल्यूशन का, कौन वाटर पॉल्यूशन को दर्शाता है, ठीक है। तो क्या जल प्रदूषण का कौन एक संकेतक है, संकेतक है कौन है जल प्रदूषण का संकेतक, बताइए फटाफट से, सभी सभी कोई बताइए फटाफट से कौन है। तो क्या हो जाएगा, वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए किया है देन उसका सही, तो क्या हो जाएगा, लाइकेन, ठीक है, लाइकेन, ठीक है, क्या हो जाएगा, लाइकेन। लाइकेन जो है ये वाटर पोल्यूशन का इंडिकेटर, इंडिकेटर है, या फिर इसको हम लोग जल प्रदूषण का संकेतक भी बोल सकते हैं, ओके।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, which one have stored food material as glycogen. आपको बताना है कि को किसके पास जो है सिंचित भोजन है ग्लाइकोजन के रूप में, कौन अपने अंदर ग्लाइकोजन के रूप में भोजन को सिंचित करके रखता है। ग्लाइकोजन के हम लोग पढ़ते हैं ना स्टार्च के रूप में, फैट के रूप में, आपको ये बताना कि ग्लाइकोजन के रूप में कौन अपने अंदर फूड को स्टोर करके रखता है। तो कौन रखता है बताइए, कौन रखता है ग्लाइकोजन के रूप में? तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए किया है देन उसका सही। तो क्या आ जाएगा? फंगी, ठीक है। फंगी जो है ना, फंगी ये क्या करता है? ग्लाइकोजन के रूप में फूड को स्टोर करता है। किसके? ग्लाइकोजन के रूप में, ठीक है, ग्लाइकोजन के रूप में। ओके, सब आपको याद कर लेना, ठीक है। इसी टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं कि आपको सब हर एक चैप्टर का आपको एकदम अच्छे से करा देंगे, जितना हम बन सकेगा वन लाइनर क्वेश्चन हम आपको ज़रूर करा देंगे, ताकि आपको एग्जाम में कोई दिक्कत ना हो। आपका अगला क्वेश्चन है, which of the following is not an algae. आपको बताना है कि कौन एक एल्गी नहीं है। इसमें बताइए कि कौन एक एल्गी नहीं है, बताइए फटाफट से क्या हो जाएगा। कौन एक एल्गी का उदाहरण नहीं है इन चारों में से? एक है एल्ब्यूगो कैंडिडो, दूसरा है क्लोरेला, दूसरा है लेमिनेरिया और चौथा आपका स्लिम मोल्ड। तो आप बताइए, और पांचवा आपका है स्पायरोवेरा, आपका पांचवा है स्पायरोवेरा। तो आप ये बताइए कि कौन सा इसमें एल्गी नहीं है। एक एल्गी नहीं है, बाकी बात सब एल्गी है। एक आपका क्या है? फंगी है। आप ये बताइए कि कौन सा इसमें एल्गी नहीं है। तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए किया है देन उसका सही है। तो क्या हो जाएगा? एल्बियोगो कैंडिडो जो है ये आपका एल्गी का उदाहरण नहीं है, ठीक है। ये क्या है? ये फंगी है आपका, ये क्या है? फंगी है। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, which of the following is not a fungi. पहले आपसे पूछे कि कौन एक एल्गी नहीं है, आपको अब ये बताना है कि इन चारों में से या पांचों में से कौन एक फंगी नहीं है। बाकी बात एक फंगी नहीं होगा, बाकी बात सारा आपका क्या होगा? फंगी होगा। तो आप ऑब्वियसली ऑप्शन के अकॉर्डिंग बता सकते हैं कि कौन सा एक फंगी नहीं है। तो बताइए कौन सा एक फंगी नहीं है आपका, क्या हो जाएगा? कौन सा एक फंगी नहीं है, तो बताइए फटाफट से। तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए किया है देन उसका सही है। तो क्या हो जाएगा? Slim mould. स्लिम मोल्ड देखिए यहाँ पे हमको आपको क्या बताए थे कि ये क्या है? एल्गी है स्लिम मोल्ड, ठीक है। यहाँ पे आपको स्लिम मोल्ड क्या हो जाएगा? ये आपका क्या हो जाएगा? ये आपका एल्गी हो जाएगा, ये आपका फंगी नहीं होगा, ठीक है। तो ये सब आपको याद करना पड़ेगा कि कितना फंगी है, कितना एल्गी है, कौन फंगी है, कौन एल्गी है, सबको याद करना पड़ेगा, ठीक है।
आपका अगला क्वेश्चन है white rust of crustaceans found from which fungi. क्रोसिटियस जो है आपका एक मतलब वाइट रस्ट ऑफ क्रस्टेशियस जो है वो किस फंगी से यानी कि प्राप्त किया जाता है? क्रस्टेशियस। उजला रस्ट ऑफ क्रस्टेशियस किस फंगी से प्राप्त किया जाता है? बताइए, बताइए फटाफट से, क्या हो जाएगा इन तीनों में से, यानी कि दो में से कौन हो जाएगा आपका? फटाफट से कीजिए, क्या हो जाएगा आपका? तो क्या हो जाएगा? वेरी गुड, किससे प्राप्त किया जाता है? तो अल्बियोगो कैंडिडो, ठीक है। ये क्या अल्बियोगो कैंडिडो क्या है आपका? ये आपका क्या है? फंगी है, ठीक है, ये फंगी है, इससे हमें वाइट रस्ट ऑफ क्रस्टेशियस मिलता है, ठीक है, प्राप्त किया जाता है। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है which of the following have not chlorophyll. एक फंगी है, यानी कि कौन एक है जिसके पास क्लोरोफिल नहीं होता है, ठीक है, क्लोरोफिल नहीं होता है। अब प्लस में आपका क्या होता है, उस, उसका एक अलग किंगडम है। तो बताइए कि किस कौन एक है जिसके पास क्लोरोफिल नहीं होता है और वो फंगी यानी कि क्या होता है, वो उसका अलग एक किंगडम है। आप जब आप फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में क्या क्या है। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में जब उसको फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन देते हैं तो उसमें आता है ना, फंगी भी आता है, फंगी भी आता है आपका। आपको क्या हो जाएगा, फंगी का क्या जाएगा, फंगी जो है उसके पास क्लोरोफिल नहीं होता है और उसका एक अपना अलग किंगडम है, ठीक है, क्योंकि इसके पास क्लोरोफिल नहीं था ना, इसीलिए इसको क्या कर दिया गया, एक अलग किंगडम में रख दिया गया, ठीक है, एक अलग किंगडम में रख दिया गया है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है which of the following is called as amphibians of plant kingdom, ठीक है, एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कौन है आपको ये बताना, तो बताइए फटाफट से क्या हो जाएगा एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम। कौन एक प्राणी जगत का उभयचर कहलाता है? कौन एक प्राणी जगत का उभय उभयचर कहलाता है? बताइए फटाफट से, कौन कहलाता है प्राणी जगत का उभयचर? अभी हम आपको बताए थे ना कि ये जो प्लांट है क्रिप्टोगैम्स, उसको तीन पार्ट में डिवाइड किया गया, टेरिडोफाइटा, ब्रायोफाइटा, एंथेलोफाइटा। तो क्या हो जाएगा आपका? आपका ब्रायोफाइटा, ठीक है। तो ब्रायोफाइटा क्या है, ये आपका प्राणी जगत का यानी कि उभयचर कहलाता है, ठीक है, ठीक है। तो कौन हो जाएगा आपका? ब्रायोफाइटा, ठीक है, क्या हो जाएगा? ब्रायोफाइटा आपका राइट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने भी किया है उसका सही। तो एम्फीबियन का मतलब क्या होता है पता है? एम्फीबियन का मतलब होता है लाइफ्स ऑन, यानी कि lives on earth and water both. वो अर्थ पे भी करता है लाइफ्स, ठीक है, और किस पे करता है? वाटर में भी, ठीक है, दोनों जगह पे। तो वो हमारा क्या हो गया? उभयचर कहलाया, ठीक है, इसलिए इसको एम्फीबियन ऑफ प्लांट बोलते हैं, यानी कि उभयचर ऑफ प्लांट। ओके, अगला है हमारा, अगला है which of the following is smallest bryophyta. आपको बताना है कि कौन सा एक स्मॉलेस्ट ब्रायोफाइटा है। डॉसोनिया है, जोप्सिस है, स्फेग्नम है। बताइए कि क्या हो जाएगा आपका, कौन एक हो जाएगा आपका? तो वेरी गुड, क्या हो जाएगा आपका? वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर बी किया है देन उसका सही, तो क्या हो जाएगा? जोप्सिस, ठीक है, क्या हो जाएगा? जोप्सिस। जोप्सिस जो एक सबसे छोटा ब्रायोफाइटा है, ठीक है, ब्रायोफाइटा प्लांट है, उसमें जोप्सिस जो है सबसे छोटा ब्रायोफाइटा होता है। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है which of the following is the largest moss. आपको बताना है कि कौन सा एक लार्जेस्ट मोस है, ठीक है, बताइए कि कौन सा एक सबसे बड़ा मोस है इस धरती पर, कौन सा एक बड़ा मोस पाया जाता है। जल्दी से कीजिए, फटाफट कीजिए, फटाफट कीजिए, क्या हो जाएगा? तो वेरी गुड, क्या हो जाएगा आपका, आपका क्या हो जाएगा? डॉसोनिया, ठीक है, ये जो ऑप्शन नंबर डी जिन्होंने भी किया है उसका सही है। तो क्या हो जाएगा? डॉसोनिया जो वो सबसे बड़ा लार्जेस्ट मोस्ट पाया जाता है हमारे अर्थ पर, ठीक है, लार्जेस्ट मोस्ट। ये सब आपको याद करना पड़ेगा, ओके, ऐसे नहीं होगा, इसको याद करना पड़ेगा आपको, ओके। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है which of the following, which of the following consider as the first plant to be involve on land, evolve on land. आपको ये बताना है कि कौन सा पौधा धरती पर सबसे पहली बार आया। ऐसा माना जाता है कि कौन सा पौधा जो है कि धरती पर पहली बार आया, बताइए फटाफट से कौन सा पौधा आया था? ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, थैलोफाइटा, कौन आया था धरती पर पहली बार? तो क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा? तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर बी किया है देन उसका सही, तो क्या हो जाएगा? टेरिडोफाइटा। टेरिडोफाइटा ऐसा प्लांट है ना कि माना जाता है कि धरती पर पहली बार आया था, ठीक है, धरती पर पहली बार यही प्लांट आया था, ठीक है, ऐसा माना जाता है। ओके, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है which of the following plant have differentiated root, stem and leaves. आपको ये बताना है कि कौन सा एक पौधा है जिस, जिसका जो है ना मतलब कि तना और जड़ डिफ्रेंशिएटेड अलग अलग होता है, और वो पौधा जो है वो क्या होता है, स्पोरोफाइटिक है, एंड उसका पौधा का जो प्लांट है वो स्पोरोफाइटिक होता है, यानी कि बॉडी जो होता है वो स्पोरोफाइटिक होता है। तो बताइए क्या हो जाएगा, कौन सा पौधा हो जाएगा, बताइए फटाफट से। तो वेरी गुड, जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए किया है देन उसका सही है, तो क्या हो जाएगा आपका, टेरिडोफाइटा, ठीक है। टेरिडोफाइटा प्लांट है ना, इसमें थोड़ा आपका जो है डिफ्रेंशिएटेड रहता है रूट प्लांट, ठीक है, हल्का हल्का जो रूट है वो तना है, ये सब आपका डिफ्रेंशिएटेड रहता है, ठीक है। और ये क्या है, ये स्पोर बियर, यानी कि क्या करता है, स्पोरोफाइटिक प्लांट होता है, स्पोर बियर करता है, ठीक है।
स्पोर बियर करता है, spore develop in sporangia, sporangia में ये स्पोर डेवलप करता है, ओके। ये हो गया आपका प्लांट किंगडम से ट्वेंटी क्वेश्चन, ओके। और आप हम आपके लिए लेके आएंगे, ये तो हमारा हो गया था सिर्फ क्रिप्टोगैमस में आया, ठीक है, क्रिप्टोगैमस। अब आपका बच गया है ना, एक, एक पार्ट आपका बचा है ना, कौन सा पार्ट बचा, फेनोरोगैम्स से बच गया। तो अब अगले बार हम आप जो वीडियो लाएंगे आपके लिए फेनोरोगैम्स से क्वेश्चन लाएंगे, ओके, प्लांट किंगडम से फेनोरोगैम्स से क्वेश्चन रहेगा, ओके। चलिए यहाँ पर कुछ कुछ हम लोग देख लेते हैं ब्रायोफाइटा के बारे में, ठीक है, वो तो हम लोग नहीं देखे ना, थैलोफाइटा के बारे में देख लिए, तो ब्रायोफाइटा के बारे में हम कुछ कुछ जान लेते हैं। तो ब्रायोफाइटा जो है ये भी प्लांट का यानी कि क्रिप्टोगैम्स का भी पार्ट है। तो ये हम क्या बताए आपको, ये बताए कि ये क्या होता है, एम्फीबियन ऑफ प्लांट है, ठीक है, क्या है, एम्फीबियन ऑफ प्लांट है। ये धरती और अर्थ यानी वाटर पे दोनों में रहता है। और they do not possess vascular tissue, इसके पास भी लैक ऑफ वेस्कुलर टिश्यू है, ठीक है, ये भी, ये भी वेस्कुलर टिश्यू पोजेस नहीं करता, यानी कि संवहनी ऊतक जो है इसके पास भी नहीं होता है, ठीक है, ब्रायोफाइटा के पास भी संवहनी ऊतक नहीं होता है, ठीक है। और ये जो है ये क्या करता है, और इसमें रूट जनरली एब्सेंट, यानी कि जड़ जो होता है ना, रूट जो जड़ बोलते हैं, ये नहीं पाया जाता है, ठीक है, ये जनरली एब्सेंट होता है, पाया नहीं जाता है इसमें, ओके। इसमें क्या करता है, और ये जो रिप्रोड्यूस करता है ना, रिप्रोड्यूस यानी कि प्रजनन, प्रजनन जो करता है ये कर, क्या करता है, प्रजनन रिप्रोड्यूस जो करता है, रिप्रोडक्शन जो करता है, बाय किससे करता है, गैमेट फॉर्मेशन के, ठीक है, गैमेट फॉर्मेशन के द्वारा, गैमेट फॉर्मेशन के द्वारा ये रिप्रोडक्शन करता है, ओके। ये हो गया आपका ब्रायोफाइटा के बारे में। कुछ कुछ हम लोग देख लेते हैं थैलोफाइटा के बारे में, सॉरी थैलोफाइटा बोलते हैं, टेरिडोफाइटा के बारे में। तो ये क्या बताया हमको, ये धरती पर पहली बार कंसिडर किया गया कि ब्रायोफाइटा जो धरती पर पहली बार आया है, ओके। और आपका क्या है, ये sporangia produce in a group, ये जो है स्पोरेंजिया प्रोड्यूस करता है, ठीक है, स्पोरेंजिया प्रोड्यूस करता है इन अ ग्रुप में स्पोरो, स्पोरोफाइलम के थ्रू, ठीक है, स्पोरोफाइल्स के थ्रू, स्पोरोपोल इन स्पोरोफाइल के थ्रू ये क्या करता है, स्पोरेंजिया प्रोड्यूस करता है, किसमें, ग्रुप में करता है। एंड सेक्स ऑर्गेन जो होता है इसका, इसका जो सेक्स ऑर्गेन होता है वो क्या होता है आपका, मल्टी सेलुलर होता है, ठीक है, क्या होता है, मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर होता है, ठीक है। ये हो गया आपका। और ये करता है, ये कर, क्या करता है, ये जो है ना मतलब शो करता है टू जनरेशन, एक अल्टरनेशन, टू अल्टरनेशन जनरेशन, ठीक है, टू अल्टरनेशन जनरेशन शो करता है, ओके। ये आपका हो गया, ओके, ठीक है। तो फिर मिलते हैं हम लोग, ये आपका हो गया प्लांट किंगडम से क्वेश्चन, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अभी के लिए tata, bye bye, see you, take care. Video अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, ओके।